नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट राजस्थान सामान्य ज्ञान के 45 क्वेश्चनों के बारे में। और आपको बता देता हूं दोस्तों, ये हमारा मॉडल पेपर संख्या 22 है। इससे पहले 21 मॉडल पेपर अपलोड किए जा चुके हैं। अगर अभी तक आपने ये वाले मॉडल पेपर नहीं देखे तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, वहां पर आपको ये सभी के सभी मॉडल पेपर मिल जाएंगे, तो उन्हें जरूर देखें, अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक भी जरूर करें। तो वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन बनकर आता है इसे भी प्रेस कर दे ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, किस राज्य सरकार ने अपने इनोवेशन मिशन अभियान के तहत जन सूचना पोर्टल लॉन्च किया है? बहुत ही important question है दोस्तों, करंट जीके से संबंधित है राजस्थान के। तो इसका बी ऑप्शन राइट हो जाए, राजस्थान ने जन सूचना पोर्टल लॉन्च किया है। दोस्तों ऐसा करने वाला भारत का राजस्थान प्रथम राज्य है, ये ध्यान रखना। कोई भी चीज प्रथम होती है तो दोस्तों वो एग्जाम में पूछी जाती है। जन सूचना पोर्टल दोस्तों कब लॉन्च किया गया? 13 सितंबर 2019 को। इसके तहत दोस्तों राजस्थान में जो भी विभाग है उनसे संबंधित सूचनाएं वन क्लिक पर आपको मिल जाएगी। दोस्तों इसमें बताया भी गया है कि किन किन विभागों की जानकारी मिलेगी, वो आप चेक कर सकते हैं। 13 विभागों की 23 योजनाओं की जानकारी इस पोर्टल पर उपलब्ध रहेगी, तो जरूर चेक करें और कोई भी सूचना प्राप्त करनी है तो वो आप प्राप्त कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि 18 अक्टूबर 2019 को नगरीय विकास एवं हाउसिंग मंत्री शांति धारीवाल ने जयपुर शहर के अतिरिक्त किन दो शहरों में दो दो नगर निगम बनाने की घोषणा की है? तो बताइए दोस्तों, ऑप्शन आपके सामने ध्यानपूर्वक देखिए और इसका जवाब दीजिए। तो दोस्तों इसका डी ऑप्शन राइट हो जाए, कोटा व जोधपुर है, यहाँ पर भी दो दो नगर निगम बनाए जाएंगे। दोस्तों तीन सिटी हो जाएगी राजस्थान में जहां पर दो दो नगर निगम होंगे, एक तो कोटा, दूसरी जोधपुर और तीसरा जयपुर। यहाँ पर क्या है, दो दो नगर निगम हो जाएंगे। तो इसका डी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि 4 अक्टूबर 2019 को संपन्न राजस्थान क्रिकेट संघ के चुनावों में वैभव गहलोत ने किसे हराकर अध्यक्ष पद का चुनाव जीता? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं वैभव गहलोत है, इन्होंने अध्यक्ष पद का चुनाव राम प्रताप चौधरी को हराकर जीता था, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। तो दोस्तों राजस्थान क्रिकेट संघ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? वैभव गहलोत। ये राजस्थान के जो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत इनके पुत्र है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि 11 फरवरी 2019 को एक विधेयक द्वारा किस राज्य ने नगरपालिका और पंचायत चुनाव में उम्मीदवारों हेतु शैक्षणिक योग्यता की बाध्यता को समाप्त कर दिया गया है? तो दोस्तों जो पंचायत चुनाव होते थे, सरपंच, उप सरपंच, नगरपालिका, तो वहां पर दोस्तों न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता चाहिए थी पिछली बार, लेकिन अभी जो चुनाव होंगे उसमें शैक्षणिक योग्यता की बाध्यता समाप्त कर दी गई है। तो ये अपने राज्य राजस्थान में की गई है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। बहुत ही important question है और एग्जाम में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि जनवरी 2019 में पुणे में आयोजित खेलो इंडिया यूथ गेम्स में भीलवाड़ा की फिरदौस कायमखानी ने किस सफलता में स्वर्ण पदक जीता? बताइए दोस्तों, बहुत ही important question है। भीलवाड़ा की फिरदौस कायमखानी ने किस सफलता में स्वर्ण पदक जीता? तो दोस्तों इसका ए ऑप्शन राइट हो जाए, 200 मीटर बटरफ्लाई ये जो स्पर्धा है इसमें स्वर्ण पदक है फिरदौस कायमखानी ने जीता था, यानी कि ए ऑप्शन राइट है। ये ध्यान रखना दोस्तों किस जिले से संबंधित है, भीलवाड़ा। और दोस्तों ये जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स है ये जनवरी 2019 में आयोजित हुए थे, कहां पर? पुणे। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय कब हुआ? तो बताइए दोस्तों मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय कब हुआ था? बहुत ही important question है और अक्सर ये एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों इसका सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाए, पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय हुआ था। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि किस लोक देवता की पत्नी उनकी मृत्यु के बाद सती हो गई थी? बताइए दोस्तों कौन से लोक देवता की पत्नी उनकी मृत्यु के बाद सती हो गई थी? ऑप्शन आपके सामने रामदेव जी, तेजा जी, गोगा जी, पाबू जी। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट हो जाए, तेजा जी की पत्नी मृत्यु के बाद तेजा जी के सती हो गई थी, यानी कि बी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि गुर्जर समुदाय का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। गुर्जर समुदाय का प्रसिद्ध लोक नृत्य कौन सा है ये आपको बताना है। एग्जाम में ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है तो आपको याद रखना है। चरी नृत्य गुर्जर समुदाय का प्रसिद्ध लोक नृत्य है, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। और दोस्तों कथक है ये उत्तर भारत का शास्त्रीय लोक नृत्य है, ये भी आपको ध्यान रखना है। घूमर दोस्तों राजस्थान का राज्य नृत्य है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान पर आक्रमण करने वाले और सोलहवीं शताब्दी के आरंभ में एक एकीकृत राज्य बनाने वाले पहले मुगल सम्राट का क्या नाम था? बताइए दोस्तों, बहुत ही important question है और ये एग्जाम में पूछा गया है, तो याद रखना इसका बी ऑप्शन राइट है, बाबर।
चलिए दोस्तों, दसवां क्वेश्चन है कि बांसवाड़ा का मानगढ़ धाम किस समुदाय से संबंधित है? मानगढ़ धाम किस समुदाय से संबंधित है? दोस्तों राजस्थान पुलिस में मानगढ़ धाम से दो बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये दोस्तों भील समुदाय से संबंधित है, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। दोस्तों इसमें जो मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चन है, इन 45 क्वेश्चन में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट होते हैं यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक भी जरूर करें और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि पंद्रहवीं शताब्दी में महाराणा कुंभा ने मालवा और गुजरात के मुस्लिम शासकों को पराजित करके अपनी विजय को अमर बनाने के लिए किसका निर्माण किया था? बताइए दोस्तों, ऑप्शन आपके सामने, इनमें से किसका निर्माण पंद्रहवीं शताब्दी में महाराणा कुंभा ने मालवा और गुजरात विजय के दौरान करवाया था? तो दोस्तों इसका बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाए, विजय स्तंभ का निर्माण है पंद्रहवीं शताब्दी में महाराणा कुंभा ने मालवा और गुजरात विजय के दौरान करवाया था। चलिए दोस्तों, बारहवां क्वेश्चन है कि अलाउद्दीन खिलजी और मेवाड़ वासियों के बीच चित्तौड़गढ़ की घेराबंदी किस वर्ष हुई थी? यह क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया दोस्तों। अलाउद्दीन खिलजी और मेवाड़ वासियों के बीच चित्तौड़गढ़ की घेराबंदी हुई थी दोस्तों 1303 ईस्वी में, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि किस चौहान शासक ने बारहवीं शताब्दी ईस्वी में बिसलपुर की स्थापना की थी? बिसलपुर की स्थापना किस चौहान शासक ने बारहवीं शताब्दी में की थी? ऑप्शन आपके सामने ध्यानपूर्वक देखिए और इसका जवाब दीजिए। तो दोस्तों बिसलपुर की स्थापना बारहवीं शताब्दी में विग्रहराज चतुर्थ ने की थी, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, टोंक में नृत्य, गायन और संगीत के लिए एक शानदार हॉल सुनहरी कोठी का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों सीधा सा क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया कि सुनहरी कोठी कहां पर स्थित है, तो याद रखना यह स्थित है टोंक जिले में और इसका निर्माण करवाया था नवाब मोहम्मद इब्राहिम अली खान ने, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। नवाब मोहम्मद इब्राहिम अली खान ने टोंक में सुनहरी कोठी का निर्माण करवाया था। चलिए दोस्तों, पंद्रहवां क्वेश्चन है कि टोंक में श्री कल्याण जी के प्रसिद्ध मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? ये याद रखना दोस्तों, श्री कल्याण जी का प्रसिद्ध मंदिर टोंक में स्थित है और इसका निर्माण किसने करवाया था? राजा दिगव ने, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। important question है, आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों आपने अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि 1938 ईस्वी में जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? जयपुर प्रजामंडल के 1938 ईस्वी में अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन आपके सामने दोस्तों, ध्यानपूर्वक देखिए और इसका जवाब दीजिए।
तो दोस्तों 1938 ईस्वी में जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष थे जमनालाल बजाज, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में भीलों के लिए गोविंद गुरु द्वारा गठित सामाजिक धार्मिक संगठन कौन सा था? गोविंद गुरु द्वारा गठित सामाजिक धार्मिक संगठन था दोस्तों संप सभा, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि 1922 में राजपुताना के गवर्नर जनरल के एजेंट कौन थे? बताइए दोस्तों 1922 ईस्वी में राजपुताना में गवर्नर जनरल के एजेंट कौन थे? तो दोस्तों 1922 ईस्वी में राजपुताना के गवर्नर जनरल के एजेंट थे रॉबर्ट होलैंड, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। ये भी एग्जाम में पूछा गया है तो आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि पलाया झीलें राजस्थान के किस भौगोलिक अंचल में मिलती है? पलाया झीलें बहुत ही important question है। पलाया झीलें राजस्थान के किस भौगोलिक अंचल में मिलती है और बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है तो आपको याद रखना है थार का मरुस्थल है, यहाँ पर ये पलाया झीलें मिलती है, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि थार के मरुस्थल में पाए जाने वाले अर्धचंद्राकार रेत के टीलों को क्या कहा जाता है? अर्धचंद्राकार रेत के टीलों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है। तो दोस्तों इसका बी ऑप्शन राइट हो जाए, बरखान कहा जाता है। अर्धचंद्राकार रेत के टीले जो थार के मरुस्थल में पाए जाते हैं इन्हें बरखान कहा जाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि अरावली पर्वत का विस्तार है। अरावली पर्वत का विस्तार है, ऑप्शन आपके सामने दोस्तों, ध्यानपूर्वक देखिए और इसका जवाब है दीजिए। तो दोस्तों इसका विस्तार है गुजरात के पालनपुर से दिल्ली तक, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा किस स्थान पर होती है? तो दोस्तों राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा माउंट आबू में होती है, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। माउंट आबू दोस्तों सिरोही में स्थित है। अगर जिला पूछे दोस्तों तो ध्यान रखना जिला कौन सा हो जाएगा? झालावाड़। और दोस्तों आपको मैं बता दूं भारत में कहां पर होती है? मासिनराम, ये भी ध्यान रखना मासिनराम जो कि मेघालय में स्थित स्थान है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में हाथी दांत का कार्य कहां पर होता है? हाथी दांत का कार्य, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है तो आपको बताना है दोस्तों हाथी दांत का कार्य कहां पर होता है। ऑप्शन आपके सामने जयपुर, मेड़ता, उदयपुर या सभी। तो दोस्तों जयपुर, मेड़ता, उदयपुर यहाँ सभी पर क्या होता है? हाथी दांत का कार्य होता है, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में ब्लू पोट्री का प्रसिद्ध केंद्र कहाँ स्थित है? ब्लू पोट्री का प्रसिद्ध केंद्र।
तो दोस्तों इसका ए ऑप्शन राइट हो जाए जयपुर में। ब्लू पोट्री का प्रसिद्ध केंद्र जयपुर। ब्लू पोट्री का जादूगर कहते हैं दोस्तों कृपाल सिंह शेखावत को, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में मिट्टी की मूर्तियां बनाने की हस्तकला का प्रमुख केंद्र है। मिट्टी की मूर्तियां बनाने की हस्तकला का प्रमुख केंद्र कौन सा है दोस्तों? ऑप्शन आपके सामने आबू, मोलेला, टांकला, शाहपुरा। तो दोस्तों मिट्टी की मूर्तियां बनाने की हस्तकला का प्रमुख केंद्र मोलेला है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ये भी क्वेश्चन बहुत ही लोकप्रिय और एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि ऊंट की खाल पर स्वर्ण नक्काशी की कला कहलाती है। ऊंट की खाल पर स्वर्ण नक्काशी की कला कहलाती है उस्ता कला, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि इस यूट्यूब चैनल पर डेली राजस्थान पुलिस से संबंधित मॉडल पेपर अपलोड किए जाते हैं। अभी तक दोस्तों पार्ट बी से संबंधित 24 मॉडल पेपर अपलोड किए जा चुके हैं और दोस्तों आज 24वां मॉडल पेपर भी अपलोड किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो दोस्तों उसे भी जरूर देखें। इसके अंतर्गत दोस्तों जीके जीएस और जीए के मोस्ट इंपोर्टेंट 35 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, क्योंकि part B Rajasthan police exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो दोस्तों इसे जरूर देखा करो। और पार्ट सी में बात करें तो दोस्तों महिला एवं बाल अपराध से संबंधित 10 क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस बार नहीं जोड़े गए, तो उसका भी दोस्तों मॉडल पेपर अभी अपलोड किया गया था सुबह, उसे भी नहीं देखा तो जरूर देखिए। अभी तक 9 मॉडल पेपर अपलोड किए जा चुके हैं। और ये दोस्तों पार्ट डी से संबंधित राजस्थान सामान्य ज्ञान के 45 क्वेश्चन डिस्कस इस वीडियो में कर रहे हैं और ये हमारा 22वां मॉडल पेपर है। अगर दोस्तों आपने ये 22 मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो इनका लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। एक प्लेलिस्ट है मिशन राजस्थान पुलिस 2020, वहां पर आपको ये सभी के सभी मॉडल पेपर मिल जाएंगे, उन्हें जरूर देखें, वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों ये मॉडल पेपर आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उन्हें जरूर देखा करें। और दोस्तों जो लाइब्रेरियन का अभी एग्जाम हुआ था उसमें जो इतने भी क्वेश्चन पूछे गए थे दोस्तों, जो 22 ये मैंने मॉडल पेपर सीरीज करवाए, आप इन्हें देख ले अच्छी तरह से दोस्तों, उसमें जो भी क्वेश्चन पूछा गया था वो इन्हीं मॉडल पेपर सीरीज के अंतर्गत पूछा गया था। चलिए दोस्तों सत्ताईसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान में यूरेनियम के भंडार किन जिलों में मिले हैं? यूरेनियम के भंडार बहुत ही important question है, किन जिलों में मिले हैं दोस्तों? ऑप्शन आपके सामने ध्यानपूर्वक देखिए और इसका जवाब दीजिए। तो दोस्तों इसका डी ऑप्शन राइट जो है भीलवाड़ा व उदयपुर में यूरेनियम के भंडार मिले हैं। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है कि मई उन्नीस सौ अठानवे में पोखरण, जो कि जैसलमेर में स्थित है, में आणविक परीक्षण करने की संक्रिया का कूट क्या था? ऑप्शन आपके सामने शक्ति, बुद्ध, शिव, हंस।
तो दोस्तों इसका बी ऑप्शन राइट हो जाए बुद्ध। संक्रिया का कूट क्या था? बुद्ध। ये ध्यान रखना। मई उन्नीस सौ अट्ठानवे में आणविक परीक्षण किया गया था, कहां पर? पोखरण में। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि साहित्यिक मारवाड़ी कही जाती है। साहित्यिक मारवाड़ी कही जाती है। तो दोस्तों साहित्यिक मारवाड़ी कही जाती है डिंगल को, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। डिंगल का हीरोस किसे कहा जाता है? ये दोस्तों बहुत बार आपको मैंने बताया है, पृथ्वीराज राठौड़ को डिंगल का हीरोस कहा जाता है। तो ये ध्यान रखना, एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि मारवाड़ी एवं मालवी के मिश्रण से उत्पन्न बोली है। मारवाड़ी एवं मालवी के मिश्रण से उत्पन्न बोली है। तो ये ध्यान रखना दोस्तों, इसका बी ऑप्शन राइट हो जाए रांगड़ी। रांगड़ी जो बोली है ये मारवाड़ी और मालवी के मिश्रण से बनी है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि बनी ठणी किस शैली से संबंधित है? बनी ठणी किस शैली से संबंधित है? तो दोस्तों ये संबंधित है किशनगढ़ शैली से, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों बत्तीसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान में संगीत नाटक अकादमी कहाँ स्थित है? ऑप्शन आपके सामने दोस्तों जोधपुर, जयपुर, बूंदी, उदयपुर। तो दोस्तों संगीत नाटक अकादमी जयपुर में स्थित है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों तैतीसवां क्वेश्चन है कि जंतर व भपंग का प्रयोग किनके द्वारा किया जाता है? important question है दोस्तों, जंतर व भपंग वाद्य यंत्र है, इनका प्रयोग किनके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन आपके सामने ध्यानपूर्वक देखिए और इसका जवाब दीजिए। तो दोस्तों जंतर व भपंग का प्रयोग भोपे द्वारा किया जाता है, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो दोस्तों आसान क्वेश्चन है, फिर भी एग्जाम में यह पूछा जाता है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है जैसलमेर, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। अड़तीस हजार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर जैसलमेर का क्षेत्रफल है, ये ध्यान रखना दोस्तों। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? धौलपुर, तीन हजार चौंतीस वर्ग किलोमीटर धौलपुर का क्षेत्रफल है। और दोस्तों लेब असिस्टेंट का एग्जाम हुआ था, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि धौलपुर क्षेत्रफल की दृष्टि से कितना गुणा जैसलमेर से बड़ा है, तो याद रखना बारह पॉइंट छियासठ गुणा बड़ा है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि बाड़मेर जिले में लिग्नाइट की उपलब्धि वाले क्षेत्र है। लिग्नाइट दोस्तों कोयले का एक प्रकार है। आपको बताना है कि बाड़मेर जिले में लिग्नाइट की उपलब्धि वाले क्षेत्र कौन कौन से हैं। ऑप्शन ध्यानपूर्वक देखिए और इसका जवाब दीजिए।
तो दोस्तों इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, गिरल, कपूरडी और जालीपा। ये बाड़मेर बाड़मेर जिले में लिग्नाइट की उपलब्धि वाले क्षेत्र है। चलिए दोस्तों छत्तीसवां क्वेश्चन है कि बाड़मेर जिले के कौन से क्षेत्र में पहली बार खनिज तेल के भंडार मिलने की वास्तविक तौर पर पुष्टि हुई है? तो दोस्तों खनिज तेल के पहली बार भंडार मिलने की वास्तविक तौर पर पुष्टि हुई है गुड्डा मलानी क्षेत्र में, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। important question है, आपको ध्यान रखना है। दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ दोस्तों स्टडी रिलेटेड ग्रुप में जरूर शेयर करें। जो भी आपके पास स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप ग्रुप है वहां पर इस वीडियो को शेयर जरूर करें। अगला क्वेश्चन है कि आदिवासियों द्वारा दिया जाने वाला भोज क्या कहलाता है? आदिवासियों द्वारा दिया जाने वाला भोज क्या कहलाता है? ऑप्शन आपके सामने दोस्तों, लोकामी, पीथल, लतारा, फू। तो दोस्तों आदिवासियों द्वारा दिया जाने वाला भोज लोकामी कहलाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामदेव जी के भक्तों द्वारा गाए जाते हैं। बताइए दोस्तों रामदेव जी के भक्तों द्वारा क्या गाए जाते हैं? ऑप्शन आपके सामने पवाड़े, ब्यावले, कवाली, विवाह। तो दोस्तों रामदेव जी के भक्तों द्वारा ब्यावले गाए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि गोखरू आभूषण पहने जाते हैं। गोखरू आभूषण कहां पर पहना जाता है ये बताना है दोस्तों। ऑप्शन आपके सामने है, कमर में, हाथ में, शीश पर, पैर में। तो दोस्तों गोखरू आभूषण हाथ में पहना जाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ध्यान रखना दोस्तों, आभूषणों से संबंधित एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे और इनसे रिलेटिव दोस्तों स्पेशल वीडियो आपको एक मिल जाएगा। बहुत जल्द आभूषणों से संबंधित एक वीडियो तैयार किया जाएगा जो आपको मिल जाएगा, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। चलिए दोस्तों चालीसवां क्वेश्चन है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, कोटा। तो दोस्तों जोधपुर जो संभाग है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग है। इकतालीसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान में किस संभाग में सबसे अधिक जिले सम्मिलित है? दोस्तों इन ऑप्शन के आधार पर बताना है आपको कि कौन से संभाग में सर्वाधिक जिले आते हैं। तो दोस्तों इसका ए ऑप्शन राइट हो जाए उदयपुर संभाग में। उदयपुर संभाग में कुल छह जिले आते हैं दोस्तों, इन्हें आप याद रख सकते हैं। उदय प्रताप रांची में डूबा, ये ट्रिक है दोस्तों। इस ट्रिक के माध्यम से सभी छह जिले याद कर सकते हैं। उदय प्रताप रांची में डूबा, उदय से उदयपुर, प्रताप से प्रतापगढ़, रा से राजसमंद, ची से चित्तौड़गढ़, डू से डूंगरपुर, बा से बांसवाड़ा। ये छह जिले दोस्तों उदयपुर संभाग के अंतर्गत आते हैं। और दोस्तों एक और संभाग है जिसमें भी छह जिले आते हैं, वो है जोधपुर संभाग। ये ध्यान रखना दोस्तों, जोधपुर संभाग है, इसके अंतर्गत भी कुल छह जिले आते हैं। इसे भी आप आसानी से याद रख सकते हैं। जे जे, ट्रिपल जे और बीएसपी बहुजन समाज पार्टी से याद कर सकते हैं दोस्तों। जे से जोधपुर, जे से जैसलमेर, जे से जालोर, ये तीन जिले जे जे से हो गए। फिर बी से बाड़मेर, एस से सिरोही, पी से पाली, तो ये छह जिले आप ऐसे याद रख सकते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स की स्थापना किसने की थी? राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स की स्थापना किसने की थी? बहुत ही important question है और एग्जाम में ये पूछा गया, आपको याद रखना है। इसका ए ऑप्शन राइट हो जाए, सवाई राम सिंह ने राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स की स्थापना की थी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा तत्ववाद्य नहीं है? तत्ववाद्य यंत्र, तार से बना हुआ वाद्य यंत्र कौन सा नहीं है? ऑप्शन आपके सामने रावणता, जंतर, अलगोजा, कामायचा। तो दोस्तों जो अलगोजा वाद्य यंत्र है ये तत्ववाद्य यंत्र नहीं है। अलगोजा दोस्तों एक प्रकार का सुशिर वाद्य यंत्र है, ये ध्यान रखना, सुशिर वाद्य यंत्र। चौवालीसवां क्वेश्चन है कि annals and antiquities of Rajasthan के लेखक है। दोस्तों ये जो पुस्तक है annals and antiquities of Rajasthan, इसके लेखक कौन है? तो दोस्तों इस पुस्तक के लेखक है कर्नल जेम्स टोड, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट हो जाए। कर्नल जेम्स टोड राजस्थान इतिहास के जनक कहलाते हैं, ये ध्यान रखना दोस्तों, एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया। राजस्थान इतिहास के जनक कर्नल जेम्स टोड, और इन्हें घोड़े वाला बाबा के उपनाम से भी जाना जाता है। चलिए दोस्तों पैंतालीसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान के निम्नलिखित में से किस शहर में होली के दौरान रम्मत का आयोजन किया जाता है? रम्मत कहाँ की प्रसिद्ध है दोस्तों, और इसका आयोजन होता है होली के दौरान दोस्तों, कौन से शहर में? बीकानेर में, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और अब बात करते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सा नृत्य जसनाथी संप्रदाय के द्वारा किया जाता है। तो दोस्तों इसका ए ऑप्शन राइट था अग्नि नृत्य। अग्नि नृत्य दोस्तों जसनाथी संप्रदाय के द्वारा किया जाता है। और लगभग सभी स्टूडेंट ने दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया। और आपको भी कहता हूं दोस्तों, जो क्वेश्चन आपको आता है उसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दिया करो, क्योंकि जिस चीज को आप लिख देते हो वो सदा भर के लिए याद हो जाती है। तो दोस्तों ढोल नृत्य के बारे में बता देता हूँ, जालोर का फेमस है दोस्तों, इन्हें अच्छी तरह से याद कर ले क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। बम नृत्य दोस्तों भरतपुर अलवर का प्रसिद्ध है। और घूमर नृत्य दोस्तों ये राजस्थान का प्रसिद्ध लोक नृत्य है, इसे राजस्थान का राज्य नृत्य कहते हैं। और सभी नृत्यों का सिरमौर इस नृत्य को कहा जाता है।
चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। इस क्वेश्चन का जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। आज का क्वेश्चन है कि ढोला मारू रा दुआ का लेखक कौन है? ऑप्शन आपके सामने कवि कलोल, सूर्यमल मिश्रण, महाकवि बिहारी चंद्रबरदाई। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और पुनः मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, इस यूट्यूब चैनल पर राजस्थान पुलिस से संबंधित डेली मॉडल पेपर अपलोड किए जाते हैं। अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस कर ले ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।